अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dr.Irfan अहमद, आप सबको खुश आमदीद। इस video में हम neckpain की एक बड़ी वजह psychological या psychosomatic या psychosocial pain को discuss करेंगे। ये ध्यान में रखिए, जब कोई यंग पेशेंट या ऐसा पेशेंट जो 20 से 40 साल के दरमियान हमारे पास आता है और वो neckpain की कंप्लेन करता है, तो हमारे माइंड में तीन क्वेश्चन होते हैं या हम तीन क्वेश्चन के आंसर लेना चाहते हैं। जब पेशेंट कहता है कि मेरी नेक में पेन है, तो एज ए फिजियोथेरेपिस्ट सबसे पहले हम उसके मैकेनिकल या स्ट्रक्चरल फैक्टर को देखने की कोशिश करते हैं। अगर वो कहता है कि मेरी नेक में पेन है जो मेरी अपर बैक में आ रही है या शोल्डर तक जा रही है, या ऐसी पेन है जो मेरे हेड तक जा रही है, मेरी आंखों के पीछे से आ रही है, मेरे जाज के अंदर पेन जा रही है, तो एज ए फिजियोथेरेपिस्ट हम सबसे पहले एवेल्यूएट करते हैं कि कौन से स्ट्रक्चरल फैक्टर्स हैं यहाँ से ये पेन ओरिजिनेट हो सकती है। फ़र्ज़ करें, अज्यूम कर लेते हैं, सबसे पहले स्किन है, स्किन के नीचे जाएँ तो हमारे पास फेशिया है, उसके नीचे लिगामेंट्स हैं, टेंडन्स हैं, या फिर हमारे पास डिस्क है, बोन्स है। तो एज ए फिजियोथेरेपिस्ट हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये किस स्ट्रक्चर से पेन ओरिजिनेट हो सकती है। नंबर टू पे हम देखने की कोशिश करते हैं कोई मेडिकल फैक्टर तो नहीं है जिस वजह से ये पेन डेवलप हो रही है। जैसे फ़र्ज़ करें एक पेशेंट रूमेटॉइड आर्थराइटिस का है या एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस का है, तो हम आइडेंटिफाई करते हैं कि हो सकता है कि ये जो पेन है ये एक ऐसे मेडिकल फैक्टर हो सकता है। लेकिन तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि इस video का हिस्सा है, जिसको हम discuss करेंगे, जिसको हम psychosomatic कहते हैं। अगर हमारे पास पेशेंट आए और वो ये हमें ये कंप्लेन करे कि ये मेरी पेन तीन माह से है, छः माह से है, साल हो गया है, दो साल हो गए हैं, छः साल से है, तो फिर एज ए फिजियोथेरेपिस्ट हम अलर्ट हो जाते हैं कि मोर लाइकली इस पेशेंट को जो पेन है वो psychological है या psychosomatic है। तो आप इस video को देखें, क्योंकि मैं इस video में इस टॉपिक को काफ़ी डिटेल में discuss करूंगा। video के इस हिस्से में हम discuss करेंगे कि psychosomatic pain या psychological pain develop क्यों होती है। ये ध्यान में रखिए कि ब्रेन हमारा सबसे वाइटल आर्गन है, ये इमोशन के गिर्द घूमता है। जो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन या हाइपर सेंसिटिव होते हैं और छोटी-छोटी बातों पर परेशान हो जाते हैं, उनका ब्रेन जब अपने को प्रोटेक्ट करना चाहता है तो आपको डिवर्ट करता है और आपके बॉडी के जो दो बहुत ही वीक पार्ट हैं उनके अंदर पेन को यूजली लेके जाता है। हमने ये देखा है कि जो लोग बहुत ज़्यादा हाइपर सेंसिटिव होते हैं उनके अंदर अक्सर नेक के इस वाले हिस्से में दर्द रहती है, अपर बैक में दर्द रहती है, सर की साइडों पे दर्द आ जाएगी, आंखों के पीछे दर्द आ जाएगी, जा के सराउंडिंग में दर्द आ जाएगी, या वो लो बैक के अंदर पेन चली जाती है। तो इसका मतलब ये है कि ऐसे लोग जो बार बार कंप्लेन करते हैं कि साल हो गया, दो साल हो गए, चार साल हो गए, ये दर्द नहीं जा रही, तो मोर लाइकली उनको psychosomatic pain. Psychosomatic pain को डील करने के लिए या ट्रीट करने के लिए हमें दो बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मली जो लोग स्ट्रेस में जाते हैं तो इसके मतलब ये है कि हमारी बॉडी के अंदर दो केमिकल हैं, उनमें इम्बैलेंस डेवलप हो गया है। ये ध्यान रखिए, जो स्ट्रेस केमिकल है उसको हम कार्टिसोल कहते हैं और पॉजिटिव केमिकल जो हमारी बॉडी को रिलैक्स करता है, कंफर्टेबल फील करता है, उसको डोपामिन कहते हैं। तो हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि ऐसे पेशेंट के अंदर ऐसी एक्टिविटीज़ इंकरेज करें जिससे उसका डोपामिन बढ़े और कार्टिसोल नीचे आए।
तो नॉर्मली ये देखा गया है कि जो लोग बहुत रूटीन से एक्सरसाइज करते हैं, जिम करते हैं, वॉक करते हैं, उनके अंदर डोपामिन नेचुरल वे से बढ़ जाता है और कार्टिसोल का लेवल नीचे आ जाता है। लिहाजा मैं अपने पेशेंट को इनकरेज करता हूँ कि जिनको psychosomatic Pain होती है, वो यूजुअली यंग लेडीज़ होती हैं, यंग बच्चे होते हैं, मैं उनसे कहता हूँ कि रूटीन से वॉक करना शुरू कर दें, जिम ज्वाइन करना शुरू कर दें, या कोई ना कोई ऐसी स्पोर्ट्स जिसमें वो इंटरेस्ट रखते हैं उसको शुरू करें। यूजुअली देखा गया है कि जब वो रूटीन से ऐसी एक्टिविटी करते हैं दो से तीन माह के अंदर, तो वो बेहतर अपनी पेन को मैनेज करना शुरू कर देते हैं। अगर दो तीन माह तक ये अपनी एक्टिविटीज़ करें और पेन में कमी ना आए तो फिर मैं उनको सजेस्ट करता हूँ किसी अच्छे साइकेट्रिस्ट से मिले, क्योंकि कई दफ़ा नेचुरल वे से हमारा डोपामिन रिलीज़ नहीं हो रहा था या बेहतर नहीं हो रहा था, तो फिर आपको एक साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत होती है कोई जो कि दो से तीन माह तक आपको ऐसी मेडिसिन दे जिससे आपका कार्टिसोल का लेवल नीचे आ जाए और डोपामिन का लेवल बेहतर हो जाए, ताकि आप इस psychosomatic Pain को बेहतर तरीके से हैंडल कर सकें। दूसरा अहम टिप जो पेशेंट की फैमिली के लिए है कि आप पेशेंट के गिर्द एक ऐसा माहौल क्रिएट करें कि वो स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन से बचे। आप कोशिश करें कि वो ऐसी चीज़ों से जिससे वो ट्रिगर होते हैं फैक्टर, जिसमें वो जल्दी स्ट्रेस में आ जाता है, उसको अवॉइड करें। ये ज़हन में रखिए कि स्ट्रेस, एंग्जाइटी इस वक्त दुनिया की 25% पॉपुलेशन किसी न किसी फॉर्म के अंदर है, तो लिहाजा इसको भी हमने एक ऐसे ही ट्रीट करना है, इसको ऐसे ही डिजीज़ समझना है जैसे हमारे कार्डियक इश्यूज़ हैं या ब्रेन के इश्यूज़ हैं या हमारे एब्डोमिनल इश्यूज़ होते हैं या हमारे कोई आर्थोपेडिक इश्यूज़ होते हैं, हम उसमें काफ़ी सीरियस होते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे के अंदर या दुनिया में ही कभी भी psychosomatic Pains को या psychological फैक्टर को इतनी अहमियत नहीं दी जाती। neckpain के साथ यानी कि psychosomatic Pain के साथ जो हमारे पास पेशेंट आते हैं, हमारा ये गोल होता है, टारगेट होता है कि उसके नेक मसल को स्ट्रेंथन करें और जो उसके टाइट स्ट्रक्चर उनको लूजन करें। इसके लिए नंबर वन जो टिप हम अपने पेशेंट को देते हैं कि घर के अंदर कोई हीटिंग पैड लगा लें दस से पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद नेक को अच्छे तरीके से मसाज करवाएं पाँच दस मिनट के लिए, उससे उसके नेक मसल की स्टिफनेस जो है वो काफ़ी कम हो जाएगी। उसके बाद इन एक्सरसाइज को दोहराएं। नंबर वन एक्सरसाइज के अंदर हम अपने पेशेंट के दोनों हाथ माथे के आगे रखें और आगे को पुश करें, पाँच सेकेंड का होल्ड करें। फिर दोनों हाथ सर के पीछे रखें और अपने सर से पीछे की तरफ जोर लगाएं, हाथों से सर को रोकेंगे, पाँच सेकंड का होल्ड करेंगे। फिर सर के साइड पे हाथ रखेंगे और सर से जोर लगाएंगे, हाथ उस मूवमेंट को रोकेगा। फिर दूसरे साइड पे लेके जाएंगे, नेक को कोशिश करेंगे कि न्यूट्रल पोजीशन में रहे, सर से, से जोर लगाएंगे, हाथ इस मूवमेंट को रोकेगा। इसके बाद नंबर फाइव में आप शोल्डर को श्रग्स करेंगे, फाइव सेकंड का होल्ड करेंगे, फिर नीचे ले जाएंगे। फिर दोनों हाथ आगे लेके जाएंगे और पीछे की तरफ शोल्डर ब्लेड को पीछे पिंच करेंगे, फाइव सेकंड का होल्ड करेंगे। इन छः एक्सरसाइजेस को टेन बाई टू रेपिटेशन के साथ दिन में तीन दफ़ा करेंगे। उसका फ़ायदा ये होगा कि आपके नेक मसल की स्ट्रेंथ, अपर बैक मसल की स्ट्रेंथ बेहतर होगी, जिससे लोकल जो वीकनेस क्रिएट हो रही है, जिसकी वजह से पेन आ रही है, उसमें काफ़ी बेहतरी आ जाए। psychosomatic Pain के साथ जो पेशेंट आते हैं, हमने देखे हैं उनके नेक के जो साइडवेज ये वाले मसल हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा स्टिफनेस होती है। हम अपने पेशेंट को इनकरेज करते हैं कि पहले जो छः एक्सरसाइज कर ली हैं उसके बाद ऑलमोस्ट फाइव सिक्स रेपिटेशन के साथ टेन सेकेंड होल्ड के साथ इन स्ट्रेचेस करें, जिससे उसके नेक के साइड मसल की फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी। नंबर वन स्ट्रेच के अंदर हम अपने पेशेंट के हाथ अपने सर के क्रॉस करें और उसको अच्छा सा खींचे, और 10 सेकंड का होल्ड करें। फिर दूसरी साइड पे अपने हाथ को क्रॉस करें और अच्छा सा पुल करें, अच्छा सा आपने स्ट्रेच फील करना है और उसको लूज़ कर दें, रिलैक्स कर दें। इस तरीके से आप ये स्ट्रेच करेंगे तो उससे नेक के साइड मसल की जो स्टिफनेस है उसमें काफ़ी बेहतरी आ जाए। उम्मीद है कि neckpain के ऊपर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारी नई वीडियोज़ के बारे में आगाही हो। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।